उत्तरप्रिदेश सरकार के बुल्डोजर ने माफिया मुक्तार अंसारी के एक और करीबी को मिट्टी में मिला दिया सुबह होते ही लखनौ विकास प्राधिकरण का बुल्डोजर सिरा जहमत के अस्पताल पर पहुँचा और उसे द्वस्त कर दिया और लखनौ के हुसेन गन से जो तस्पीरे सामने आई उसमें लखनौ विकास प्राधिकरण का बुल्डोजर आलीशान एफाई अस्पताल को तोड़ता नजर आया बताया गया कि अस्पताल को नक्षा पास कराए बिना ही अवेद रूप से बनाया गया था इसलिए लखनौ विकास प्राधिकरण ने अस्पताल को पिछले महीने सील कर दिया था और अब कड़ी सुरक्षा के बीच इसे मिट्टी में मिला दिया गया सिर्फ अस्पताल को ही नहीं माफिया मुक्तार अंसारी की काली कमाई से बनाये गए एफवन टावर पर भी योगी सरकार की टेड़ी नसर है आरोप है कि एफवन टावर के आठवे और नौवे फ्लोर को बिना नक्षा पास कराए बनाये गया बताया तो यहां तक गया कि एफवाई टावर में सिर्फ छे फ्लोर बनाने का नक्षा पास है जबकि बिल्डर ने अपनी दबंगई से बिल्डिंग में नौ फ्लोर बना लिये इसलिए लखनो विकास प्राधिकरण ने आठवे और नौवे फ्लोर में रहने वाले लोगों को फ्लैट खाली करने का नोटिस थमाया तो लोगों में हड़कम्प मच गया फ्लैट ओनर सवाल उठा रहे हैं कि जब अपार्टमेंट बन रहा था तब लखनो विकास प्राधिकरण ने कारवाई क्यों नहीं की वहीं लखनो विकास प्राधिकरण का बुल्डोजर किसी भी दिन यहां गरच सकता है आसमान छूती इमारतों और आलिशान मकानों के लिए मशूर दुबई में एक पैंठाउस ऐसा भी है जिसकी कीमत पचास या सो करोड नहीं बलकी सोल है सो करोड रुपे है और कीमत के हिसाब से इसे दुनिया का सबसे महंगा पैंठाउस बताया जा रहा है ये पैंठाउस दुबई के लक्जुरी रेफल्स दपाम रेजिडेंसे में बना है और इसका नाम सूपर पैंठाउस आरवन रखा गया है बताया जा रहा है कि ये पैंठाउस तीन मंजिला है और 77,707 वर्ग में फीट में पहला है इसे बनाने वाली कंपनी का दावा है कि ये दुबई का सबसे बड़ा पैंठाउस है और इस पैंठाउस में आठ बेड्रूम, एक प्राइविट लिफ और एक थिएटर है साथ ही फिटनेस के लिए इसमें जिम, बास्किट बॉल, कोर्ट और स्पाकी भी सुविदा है पैंठाउस के बाहरी हिस्से में आउटडोर पूल, एक छोटा गोल्फ कोर्स और टेर्स गार्डन भी है पैंठाउस की बालकेनी के सामने देखने पर पूरा अरपसागर नजर आता है इस पैंठाउस की बुकिंग शुरू हो गई है, हाला कि बुकिंग करवाने वाले शक्स को ये पैंठाउस सवा साल बाद ही मिल पाएगा दुबाई दुनिया में सबसे तेजी से उभरता प्रॉपर्टी मार्केट है, जहां निवेश करने वालों में भारती है सबसे आगे है विपक्षी एक जुटता का दावा करने वाले इंडिया गटबंदन में शामिल पार्टियों के बीच दरार भी देखने को मिल रही है बंगाल में सीट बटवारे कुले का टीमसी और कॉंग्रिस में तलकी दिखाई पड़ी और इसकी वजह ममता का वो पयान रहा जिसमें उन्होंने कॉंग्रिस को लोग सभा चुनाव में दो सीटें देने की बात की थी इसी से नाराज कॉंग्रिस निता अधीर रंजन चौधरी ने भी ममता के खिलाफ बयान बाजी की जिस पर अब गठबंदन में शामिल दूसरी पार्टियों के बयान सामने आए अधीर के बयान पर आरजेडी ने भी दावा किया कि इससे गठबंदन में कोई फर्थ नहीं पड़ेगा इस तरह के बयान आते रहे हैं इसके बावजूद मजबूती के साथ ममता दीदी इंडिया गठबंदन में सामिल है और भाजपा हटाओ, देश बचाओ, नारों को बुलंद कर रही है हाला कि आरजेडी ने भी माना कि कुछ राजियों में अभी सीट बटवारे पर पेच भसा है लोकसबा चुनाव की तैयारियों में जुटे इंडिया गठबंदन में अब सीट बटवारे को लेकर बयानबाजी बढ़ती जा रही है गठबंदन में शामिल दल एक जुटता का दावा तो कर रहे हैं लेकिन कहीं भी अभी तक तस्वीर साफ नहीं हुई है यही वज़ा है कि किसी भी राजि में गठबंदन में शामिल दल कितनी सीटों पर मिलकर कहां चुनाव लड़ेंगे इसका अपचारिक ऐलान नहीं हो पाया हाला कि दावा यही किया जा रहा है कि गठबंदन में सीटों के बंटवारे को लेकर कोई मतभेद नहीं है बताया जा रहा है कि 7-9 जनवरी के बीच गठबंदन के दलों की सीट बंटवारे को लेकर बैठक होगी जिसमें आगे की तस्वीर लगभग साफ हो जाएगी गहलोत ने दावा किया कि कॉंग्रेस गटबंदन में शामिल सभी दलों को साथ लेकर चलेगी इंडिया गटबंदन में जहां सीट बटवारे को लेकर फिलहाल संशे बना हुआ है तो उधर बिहार में सीट बटवारे पर जेडियू और आर्जेडी में बात तैह हो गई है सूत्रों के मुताबक इसे लेकर नितीश और तेजस्वी के बीच एक बैठत भी हुई जिसमें सीट शेरिंग के फॉर्मूले को लेकर जेडियू और आर्जेडी ने अपना रुख साफ कर लिया सूत्रों के मुताबक तेजस्वी और नीतीश कुमार के बीच हुई बातचीत में ये फैसला हुआ कि बिहार में जेडियू, आर्जेडी, कॉंग्रेस और लेफ्ट मिलकर चुनाव लड़ेंगी जिसमें लोगसभा की 16 सीटों पर जेडियू चुनाव लड़ेगी वही 16 सीटों पर आर्जेडी भी चुनाव लड़ेगी जबकि कॉंग्रेस और लेफ्ट के लिए 8 सीटे छोड़ी गई है जिसमें 5 सीटों पर कॉंग्रेस और 3 सीटों पर लेफ्ट के उम्मीदवार लड़ सकते हैं सूत्रों के मुताब एक सीट बटवारे की ये रणनीटी जेडी और जेडी ने तैकी है लेकिन अभी कॉंग्रेस और लेफ्ट की तरफ से इस पर कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है और देश के वोटरों से धोका करने का आरोफ लगा दिया कॉंग्रेस नेता अधीर रंजन ने सवाल पूछा कि कैसे चुनाफ से पहले बीजेपी सीट जीतने के अंगडों का दावा कर सकती है विपक्षी दलों ने बीजेपी को घेरा तो पार्टी अध्यक्स जेपी नडड़ा ने भी उन्हें राजनीती का पार्ट पढ़ा दिया जूट बोल करके राजनीती नहीं चलती है लोगों के साथ चुनना पड़ता है उनकी सेवा करनी पड़ती है उनकी तस्वीर बढ़नी पड़ती है उनकी तखदीर बढ़नी पड़ती है तब जाकर के राजनीती नडड़ा ने कहा कि जूटे वादे करने वालों को जनता सबक सिखा देती है हमारे देश में ये माना जाता है कि अगर किसी चात्र को IAT यानि इंडियन इंस्टिटूट अफ टेकनोलोजीज में दाखिला मिल गया तो उसका भविश्य बन जाएगा इसका ताजा सबूत भी सामने आया है IAT बॉम्बे से जहांके 80 से ज्यादा चात्र रातो रात करोड़ पती बन गए है IAT बॉम्बे के करीब 85 चात्रों को साला ना एक करोड़ रुपे से ज्यादा की पैकेज का ओफर मिला है चात्रों को सबसे तगड़े आफर Research and Development सेक्टर से मिले है साथ ही IAT Software और Consulting सेक्टर में चात्रों को अच्छे जॉब्स आफर मिले है बताये जा रहा है कि इस साल IAT बॉम्बे के चात्रों को मिलने वाला औसर्च साला ना ओफर करीब 37 लाख रुपे रहा जबकि पिछले साल औसर्च साला ना ओफर 37 लाख रुपे का था दिसंबर में खत्म हुए पहले फेस के प्लेस्मेंट में IAT बॉम्बे के 1188 चात्रों को 1340 जॉब ओफर्स मिले हाला कि बताया जा रहा है कि इस बार IAT बॉम्बे के चात्रों को पिछले साल के मुकाबले कम ओफर्स मिले हैं नौकरी देने वाली कमपनियों Airbus, Air India, Google, Apple, Intel, Morgan Stanley, Reliance और Tata Group शामिल है इस साल भी भारत के अर्थववस्था, दुनिया में सबसे तेजी से आगे बढ़ेगी UN ने अपनी रिपोर्ट में कहा भारत की आर्थिक विकासदर लगातार 6 फीसदी के ऊपर बनी हुई है UN ने 2023 में 6.3 फीसदी GDP रहने का अनुमान जताया था पर रिपोर्ट के मुताबिक 2025 में भारत की GDP 6.6 फीसदी रहने का अनुमान है नए साल की शुरूआत में गुजरात की कमपनी जोती CNC Automation Limited का IPO आ रहा है ये IPO 9 जन्वरी को खुलेगा जिसमें निवेशक 11 जन्वरी तक निवेश कर सकते हैं ये कमपनी Computer Numerical Control Machine बनाने वाली बड़ी कमपनियों में से एक है भारतिय शेयर बाजार में आज तेजी देखने को मिली Sensex 165 अंकी तेजी के साथ 72,013 के इस्तर पर बंद हुआ तो वहीं निफ्टी 46 अंकी तेजी के साथ 21,705 के इस्तर पर बंद हुआ